जिस तरह के उनके कार्यकर्ता हैं जो पैसे के और सैलरी के बल पर काम कर रहे हैं, तो वो लगाव उनको बिहार की जनता से कभी नहीं मिल पाएगा। और हमने बार बार कहा है कि हम एक राजनेता नहीं बल्कि एक बेटी बन के काम कर रहे हैं और एक बेटी ने अपनी ईमानदारी से, पूरी ईमानदारी से काम करके दिया है।
देश और प्रदेश के विभिन्न राजनीतिक मुद्दों पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं जमुई से बीजेपी विधायक shreyasi singh जी। Shreyasi जी, Bihar Tak में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
बिहार में चार सीटों में उपचुनाव हुआ, परिणाम भी आए, आपके एनडीए के पक्ष में रिजल्ट आया, कैसा लग रहा है, क्या रिएक्शन है?
देखिए, बहुत खुशी हो रही है कि जनता ने एक बार फिर से एनडीए की सोच का, एनडीए की विचारधारा को और नीतियों को चुना है। मुझे पूरा यकीन है कि हम लोग जिस तरह से काम कर रहे हैं, बिहार का जो हमारा परिवार है, जो जनता है, जो मतदातागण है, वो लोग हम हमारे साथ हैं और ये हमें बाय इलेक्शन में देखने के लिए मिला। ये आने वाले 2025 के लिए भी बहुत ही अच्छा संकेत है।
लेकिन Prashant Kishor की जन सुराज पार्टी जिस उम्मीद और जिस भरोसे के साथ और जो दावा कर रही थी कि उपचुनाव में बहुत अच्छा परिणाम आएगा, जनता ने उनको नकार दिया, इस पे क्या कहना है? Prashant Kishor की पार्टी क्या कर सकती है?
नहीं देखिए, मेरा कोई सुझाव उनके लिए इसलिए नहीं है क्योंकि वो बहुत बड़ी-बड़ी राजनीतिक पार्टियों के साथ पहले भी काम कर चुके हैं और मुझे लगता है कि राजनीति एक ऐसी चीज़ है, जब तक आप जनता से वन ऑन वन नहीं जुड़ते हैं, आपका एक इमोशनल अटैचमेंट या कनेक्शन नहीं होता है। जिस तरह के उनके कार्यकर्ता हैं जो पैसे के और सैलरी के बल पर काम कर रहे हैं, तो वो लगाव उनको बिहार की जनता से कभी नहीं मिल पाएगा। जो लोग सैलरीड एम्प्लॉयज़ की तरह काम करते हैं वो काम नहीं कर सकते जब तक आप क्षेत्र में उतर के प्रत्येक जन से मिलेंगे जुलेंगे नहीं, उनके सुख दुख में खड़े नहीं होंगे, तब तक आप राजनीति में आगे नहीं बढ़ सकते हैं। और देखिए, लोकतंत्र की ये खूबसूरती है कि कोई भी खड़ा हो सकता है, चुनाव लड़ सकता है, नॉमिनेशन फाइल कर सकता है, लेकिन जनता भी आज के समय में और ख़ासतौर से सोशल मीडिया के माध्यम से काफ़ी अवेयरनेस फैली है और काफ़ी जागरूक जनता है। और कौन सी ऐसी सरकार है जो जनता के हित में काम कर रही है, कौन सी ऐसी सरकार है जिनकी नीतियां धरातल पर उतर रही हैं और सिर्फ कागज पर नहीं रह जा रही है, इन सभी चीज़ को जानते हुए, देखते हुए बिहार की जनता ने चुनने का फैसला किया इन बाय इलेक्शन के चारों सीटों पर, और मुझे उम्मीद है कि आगे भी इसी तरह का फैसला बिहार की जनता करती रहेगी।
दो स्टेट में भी चुनाव हुए, एक महाराष्ट्र तो आपने प्रचंड बहुमत से एनडीए ने वहां जीत हासिल की, लेकिन झारखंड में पिछड़ गई, क्या वजह मानती हैं?
देखिए, झारखंड में मेरा काम करने का ज़्यादा मौका मुझे नहीं मिल पाया, इसलिए मैं इस पर टिप्पणी नहीं कर सकती। निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के जो शीर्ष नेतृत्व है और तमाम जो एनडीए का गठबंधन इस बार था, सब लोग बैठ के उसके ऊपर विचार निश्चित करेंगे। महाराष्ट्र की जीत से हम लोग बहुत खुश हैं क्योंकि वहाँ पे एक सशक्त लीडरशिप के काम करने के तरीके से हम लोग चुनाव जीते हैं। और मुझे लगता है कि महाराष्ट्र का चुनाव भी एक बहुत ही अहम चुनाव था हम सब लोगों के लिए, पूरे भारत के लिए, क्योंकि हम लोगों की एक, हम लोगों का एक फाइनेंशियल इकोनॉमिकल कैपिटल माना जाता है महाराष्ट्र को या बॉम्बे को। तो निश्चित रूप से वहाँ पर जीतना हम लोगों के लिए बहुत बड़ी जीत है और इतने अच्छे मार्जिन से हम लोग जीतेंगे। मुझे लगता है कि पिछले पचास वर्षों में ऐसा पहली बार देखने के लिए मिला है एक पॉलिटिकल पार्टी को, तो डेफिनेटली इससे काफ़ी खुश है।
झारखंड की जीत के बाद इंडिया गठबंधन बहुत खुश नजर आ रही है। नेता प्रतिपक्ष का बयान आया है कि झारखंड तो एक झांकी है, अभी 2025 में बिहार में वही रिजल्ट दोहराया जाएगा जो झारखंड में हुआ। क्या लगता है कि वही उसी तरह का परिणाम बिहार में होगा, 25 में देखने को मिलेगा?
नहीं, देखिए, निश्चित रूप से 2025 में जिस तरह के बाई इलेक्शन का रिजल्ट हम लोगों के सामने आया कल के दिन में, बिहार की जनता मुख्यमंत्री के कुर्सी पे आदरणीय Nitish Kumar जी को और शीर्ष नेतृत्व यानी कि प्रधानमंत्री जी की कुर्सी पर नरेंद्र मोदी जी को देखना चाहती है और बार-बार बिहार की जनता ने ये फैसले को अपनाया है, इसी के पक्ष में मैंडेट भी दिया है। तो मुझे लगता है कि आने वाले 2025 में भी एनडीए की मजबूती से सरकार बनेगी। विपक्षी दलियों, दलों का या विरोधियों का आ, हमेशा चुनाव को लेकर कुछ मुद्दा होता है, आ, इस तरह के नए स्लोगन्स और स्लैंग्स निकलते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि जनता पे इस पे इसका असर पड़ेगा। आफ्टर ऑल, जैसा मैंने आपको बताया कि मीडिया के माध्यम से या सोशल मीडिया के माध्यम से जनता भी देख रही है कि किस तरह के लोग आ, काम कर रहे हैं, क्या नीतियां धरातल पर उतर रही हैं, करप्शन से लड़ाई लड़ी जा रही है और साथ ही साथ शिक्षा का शिक्षा का शिक्षा की हम बात करें, उसमें जो हमारे टीचर्स थे जिनको अभी सबको नियुक्ति पत्र भी दिया गया है। अगर हम स्वास्थ्य की बात करें तो इतने सारे एपीएचसी के माध्यम से हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स खोलने का काम कर रहे हैं, डॉक्टर्स के नंबर्स में बढ़ोतरी हो रही है। <clears throat> निश्चित रूप से हम लोग एग्रीकल्चरल काम कर रहे हैं, छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर भी आगे बढ़ रहे हैं और जहाँ तक आधारभूत संरचनाओं का विस्तार कार्य है वो भी तेजी गति से बिहार में चल रहा है। हाल ही में नित, नितिन गडकरी जी भी आए थे हम लोगों के बीच में, उन्होंने भी बड़ी-बड़ी योजनाओं का शिलान्यास किया। यहाँ स्वयं प्रधानमंत्री जी जमुई की धरती पर आकर उन्होंने 6,600 करोड़ की जो योजना है उसके उसका क्रियान्वयन किया, शिलान्यास किया और उद्घाटन किया। तो जो बड़ी योजनाएं हैं और साथ ही साथ जो छोटी-छोटी योजनाएं हैं वो सभी आज धरातल पर दिखने दिख रही हैं, जिस वजह से बिहार की जनता चाहती है कि एनडीए की सरकार आए और एनडीए की सरकार काम करे।
विधानसभा 25 के चुनाव में मात्र लगभग साल भर मैंने तीन सौ पैंसठ दिन के आसपास बचे हुए हैं। Shreyasi भी तैयारी में जुट गई होंगी। किसानों की समस्या पे आप बहुत ज़्यादा ज़ोर दे रही हैं या फिर जनहित की जो समस्या है, देखने को मिला कि आप कई बांधों का निरीक्षण, नहरों का निरीक्षण किया है, कैसी तैयारी है आपकी?
देखिए, मैं तो मानूँगी कि मेरी तैयारी मजबूत है क्योंकि मैंने पिछले चार साल, जैसा आपने गिनाया, पिछले चार साल में हम लोगों ने ईमानदारी से कोशिश की है कि जनता के बीच में रहकर काम करें। <clears throat> बहुत से लोगों को लगता था कि शायद हम यहाँ नहीं रहेंगे, लेकिन चार साल का अगर आप हमारा कार्यक्रम देंगे तो चाहे वो सुख हो, दुख हो या कोई भी छोटा मौका हो या बड़ा मौका हो, जनते जनता के साथ हमने बिताने का प्रयास किया है। जो बड़ी बुरी बड़ी आधारभूत संरचनाओं की कमी थी जमुई विधानसभा में, उनको भी आज धरातल पर उतारने का काम किया है। बहुत सी योजनाएं हैं जो आपको आज हम लोग उसका उद्घाटन भी कर चुके हैं और लोग उसको आवागमन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत सी ऐसी योजनाएं हैं जो अभी पेपर पे आगे बढ़ रही हैं, कुछ कुछ कारण से थोड़ा स्लो प्रोसेस है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि वो जमुई को बहुत जल्द यहाँ पर काम भी शुरू हो जाएगा और देखने के लिए भी मिलेगा। तो देखिए, जब कोई व्यक्ति, और हमने बार बार कहा है कि हम एक राजनेता नहीं बल्कि एक बेटी बन के काम कर रहे हैं और एक बेटी ने अपनी ईमानदारी से, पूरी ईमानदारी से काम करके दिया है। और मुझे लगता है कि जनता को इस बात का एहसास भी है और एक इस बात की खुशी भी है कि उनके बीच एक कोई जनप्रतिनिधि या विधायक नहीं बल्कि उनके घर की बेटी काम कर रही है। तो जब मैं लोगों के बीच में जाती हूँ तो यही भावना उनसे मुझे मतलब इस चीज़ का सम्मान और आदर भी, प्यार भी मिलता है और मैं भी उसी चीज़ को रेसिप्रोकेट कर पाती हूँ। तो तैयारी कुछ इसी तरह चल रही है।
आशा भरोसा जनता के आपका है?
जी,
आशा है कि अगला फिर रिपीट होगा, जनता का भरोसा आपको, विश्वास आपको मिलेगा।
तो देखिए, वो तो निश्चित रूप से मुझे तो पूरा भरोसा है क्योंकि मैं जनता नहीं बट मैं तो कहूँगी कि जमुई मेरा परिवार है, तो परिवार तो बेटियों को धोखा नहीं देते। लेकिन और मैंने ईमानदारी से काम भी किया है, चाहे वो विकास का काम हो, चाहे वो जनता के दुख सुख में खड़े रहने का काम हो, एग्रीकल्चर का काम हो, स्पोर्ट्स का काम हो, <clears throat> road और पुल का काम हो या स्वास्थ्य केंद्र का लाभ हो, सभी चीज़ों को हम लोगों ने आगे बढ़ाया है। तो अगर आप उस आप मेरे पिछले चार साल को कंपेयर करेंगे किसी भी पूर्व में जनप्रतिनिधि के कार्यों से, तो निश्चित रूप से ऑन पेपर भी आपको दिखेगा कि हमने ज़्यादा काम करके दिखाया है। और उस वजह से लोगों, मुझे पूरा यकीन है कि लोग उस काम से खुश होंगे, क्योंकि विकास के कार्य यहाँ पर एकदम से ठप से हो गए थे। और जो पिछले चार साल में जो गति आई है, जिस तरह के प्रोजेक्ट्स हम लोग, और कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं जो पाँच साल से भी ज़्यादा समय लेते हैं, तो जिस विजन के साथ हम काम करना चाह रहे हैं, जिस विजन के साथ हम जमुई को लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, उसमें लोग को उस विजन से लोग जुड़े हुए हैं, उस सोच से लोग जुड़े हुए हैं, तो निश्चित रूप से जमुई की जनता हमको चाहती है और हम उन लोगों को जानते हैं। हमने बार बार कहा है कि हम जमुई के लिए आखिरी दम तक काम करना चाहेंगे, चाहे जिस भी पद पर हो।
थैंक यू. तो ये थे मेरे साथ जमुई से बीजेपी विधायक shreyasi singh, जिनका कहना है कि 2025 में Nitish Kumar के नेतृत्व में बिहार विधानसभा का चुनाव लड़ा जाएगा और एक बार फिर बिहार में एनडीए की सरकार बनेगी। राकेश कुमार सिंह, बिहार तक, जमुई।